हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। मेरा नाम है कशफुर और इस वीडियो में हम डिटेल रिसर्च करने वाले हैं KPIT technology company के बारे में। मैंने बहुत ज़्यादा इस कंपनी के ऊपर रिसर्च किया क्योंकि इस कंपनी का बिजनेस ही समझ में नहीं आ रहा था, क्योंकि ये कंपनी मुझे लगता था कि सॉफ्टवेयर कंपनी है, IT company है, और ज़्यादातर यूट्यूबर सिर्फ इसको IT company consider करके इसके ऊपर वीडियो बना रहे थे। सो, मैंने इसके ऊपर काफ़ी डिटेल रिसर्च किया, बहुत सारे वीडियोस भी देखे, इसके लिए थोड़ा वीडियो लेट हो रहा है। सो, मुझे स्टार्टिंग में कुछ नहीं समझा इस कंपनी का। सो, सबसे पहले मैं समझाता हूँ कंपनी करती क्या है, उसके बाद हम इंडस्ट्री रिसर्च और पूरा कंपनी के बारे में जानेंगे, सो that आपको काफ़ी ज़्यादा नॉलेज मिलेगा। और ये स्टॉक मैंने नाइन्टी फाइव रुपीज़ पे रिकमेंड किया था फ्रेंड, आप जा करके मेरा वीडियो देख सकते हो। और आज ये स्टॉक टू फोर्टी रुपीज़ के ऊपर है, क्यों, इस वीडियो में आपको पूरा मालूम पड़ेगा। लेकिन प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करो स्टार्टिंग में, क्योंकि बहुत सारे लोग लाइक करना भूल जाते हैं कंटेंट अच्छा लगने के बाद भी। सो प्लीज़ लाइक करो सो that ये चैनल ग्रो हो सके। सो लेट्स अंडरस्टैंड कि कंपनी करती क्या है। सो, सबसे पहले ये कंपनी पावर ट्रेन का प्रैक्टिस करती है। पावर ट्रेन मतलब जो ये ऑटोनोमस ये सब में डील करते हैं, जहाँ पे इंजन का जो एनर्जी होता है उसको ट्रांसफर किया जाता है व्हीकल्स का, सो that आपका जो पहिया गाड़ी का चल सके। सो उसके अंदर ये कंपनी ऑटोनोमस प्रोवाइड करती है। सेकेंड इनका प्रैक्टिस है एडी और एडी एएस करके टेक्नोलॉजी यूज़ करते हैं, जिसके अंदर गाड़ी रिकॉग्नाइज कर सकता है क्या क्या है, मतलब आजू बाजू में लैंडमार्क क्या है, आगे कुछ है कि नहीं, या फिर वो बिना जीपीएस के भी वो लोकेट कर सकता है पोजीशन और ये सब डेटाबेस के हिसाब से। तो पूरा का पूरा ऑटोनोमस और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी और मशीन लर्निंग का यूज़ किया जाता है इनके बिजनेस में। तीसरा इनका जो सेगमेंट है जो प्रैक्टिस करते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो स्टॉप क्रैश अलर्ट। ये जो इमेज दिख रहे हैं ना फ्रेंड, ये मैंने यूट्यूब पे वीडियोस देख करके उनके इमेज लेकर के यहाँ पे डाला हूँ। सो यहाँ पे गाड़ी एक दूसरे से कनेक्टेड है, कनेक्टेड व्हीकल्स है इनका। सो उसके अंदर ये क्या करते हैं, बहुत सारी गाड़ियाँ आने वाले वक्त में एक दूसरे से बात कर पाएंगी due to artificial intelligence. So जैसी कोई गाड़ी सामने से आएगा तो पहले वो गाड़ी ऑटोमेटिक अलर्ट आ जाएगा और ऑटोमेटिकली रुक जाएगा। तो उसके अंदर ये डील करते हैं। इनका काफ़ी अच्छा खासा वीडियो भी अवेलेबल है यूट्यूब पे, आप जाकर के देख सकते हो, या मैं आपको लास्ट में दिखाऊंगा। सो बिजनेस आपको समझ में गया, ये कंपनी ऑटोनोमस और मोबिलिटी के अंदर में पूरा का पूरा सॉफ्टवेयर और इंटीग्रेशन सोल्यूशन प्रोवाइड करता है। अब इस, इस इंडस्ट्री के बारे में थोड़ा सा हम जान लेते हैं। सो लेट्स अंडरस्टैंड ये इंडस्ट्री आने वाले वक्त में कैसा हो सकता है इनके हिसाब से। So the mega trend in automotive industry, अभी के टाइम पे अगर हम बात करें, digitization, electrification, autonomous and shared will continue. So ये जो इलेक्ट्रिफिकेशन है, मतलब जो वायरिंग का सिस्टम अंदर होता है पूरा का पूरा डिजाइन के हिसाब से, और ये पूरा का पूरा, अ, डिजिटाइजेशन जो हो रहा है, जो मैंने आपको ऑलरेडी जो बिजनेस स्टार्टिंग में एक्सप्लेन किया कि वो करते क्या है उसके बारे में। Albeit at slightly lower pace in the current disruption, जो अभी के टाइम पे कोविड नाइन्टीन के वजह से ये जो ऑटोमोटिव का डिमांड है थोड़ा सा स्लो है, उसके वजह से ये बिजनेस भी थोड़ा सा डाउन है।
दूसरा, within next 10 years almost all cars in the mature market will have some form of connectivity. मतलब आने वाले 10 साल के बाद हर एक कार एक दूसरे से कुछ ना कुछ फॉर्म में तो कनेक्शन रहेगा, largely due to availability of faster communication network and rising consumer preferences towards connected features. मतलब जैसे 10 साल के बाद लोगों का अर्निंग कैपिटल्स अगर इंक्रीज होगा तो लोग अच्छी गाड़ियाँ प्रेफर करेंगे जहाँ पे ये कम्युनिकेशन नेटवर्क आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से ज़्यादा कनेक्टेड हो, सो दैट वो सेफ और ग्रीन ड्राइव कर सकें, राइट। उसके बाद हम बात करें penetration rate for autonomous cars may reach to level between 5% and 26% in next 15 to 20%। मतलब अभी के टाइम पे 2021 में ये 5% के आसपास पेनिट्रेशन हो सकता है। आने वाले 15 से 20 साल में ये कम से कम 26% के आसपास पहुँच सकता है penetration level, as necessary economics and regulation and technology fall into place. मतलब वक्त के साथ साथ में धीरे धीरे लोगों का इकोनॉमी सिचुएशन बेहतर होगा, रेगुलेशंस नए नॉर्म्स आएँगे ग्रीन और सेफ्टी, अ, चलाने के लिए कार, तो ये डायरेक्टली ये टेक्नोलॉजी को फायदा होगा, इसके वजह से इसके अंदर ग्रोथ दिखेगा। मतलब यहाँ से एक चीज़ कंसीडर करो, ये ग्रोथ स्टॉक है, वैल्यू इन्वेस्टिंग स्टॉक बिल्कुल नहीं है। Second, share of electric cars, अभी, अ, इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स की बात करें जो कि चांसेस है 35 टू 45% के आसपास मार्केट में उतर जाए, कौन सा, चाइना और यूरोप में, दो कंट्रीज में खास करके। उसके बाद as we have been saying cars are evolving into computers on vehicles. मतलब कार, अभी जो कार है उसके अंदर पूरा का पूरा ऑटोमेटिक सिस्टम हो रहा है सब कुछ, तो एक तरह से वो कंप्यूटर की तरह फंक्शन कर रहा है। Like, like industry after 20 years ago and the cell phone industry about 10 years ago. आज से 20 साल पहले इंडस्ट्री देख लो आप सेल फोन का, और आज 10 साल के बाद सारे के सारे स्मार्टफोन हो गए। तो जिस तरह से उसके अंदर चेंजेस आए उसी तरह Automoble Industry के अंदर में भी पूरा का पूरा चेंजेस देखने को आपको मिलेगा, ये पूरा का पूरा सिस्टम यूज किया जाएगा। उसके बाद as a result we anticipate that complex ecosystem will emerge in the mobility sector and technology focused player like KPIT will have a major role to play in this change. So इस चेंज को ये कंपनी एक तरह से कहो तो अभी आइडेंटिफाई कर पा रही है, मतलब इस कंपनी को लॉन्ग रन में फायदा डेफिनेटली होगा, उसकी वजह से कंपनी का share price ऊपर जा रहा है, क्योंकि उस टेक्नोलॉजी में जो डील कर रही कंपनी जो अभी के टाइम पे ज़्यादातर कंपनी सोच नहीं रही है। सो खुद को ये कंपनी डिफ्रेंशिएट करे with respect to other IT companies, इसके लिए स्टॉक का ये कंपनी के पास कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ है, कॉम्पिटिटिव एज है, क्योंकि वो उस सेगमेंट में डील करती है जहां पे बहुत कम प्लेयर डील करते हैं, जिससे ये कंपनी बहुत सारे लार्ज प्लेयर को कैटर कर पाता है अपना बिजनेस, राइट। यहाँ से हमने इंडस्ट्री समझ लिया, मतलब डेफिनेटली ये फ्यूचर तो ब्राइट है, no doubt. Even I we believe कि आने वाले 10 साल 15 साल में Automoble Industry पूरी तरह से शिफ्ट हो जाएगा, राइट। अब इस कंपनी के बारे में बात कर लेते हैं। ये रिसेंटली 2018 के टाइम पे डीमर्ज हुआ, इनका बिरला सॉफ्ट से कनेक्शन था। ये 1999 में ही कंपनी लिस्ट हो गई थी, लेकिन उसके बाद डीमर्ज हुआ। इस कंपनी का बिजनेस अभी की पूरा इनका वर्टिकल उस पर ही फोकस कर रहा है।
KPIT technology company है, ये एमएनसी कंपनी है पुणे बेस्ड महाराष्ट्र में, राइट। उसके बाद अगर हम बात करें global technology leader in mobility with sharp focus on autonomous, जो मैंने आपको बताया, clean, smart and connected, specialising in embedded software, artificial intelligence and digital solution and located across all the major automotive hubs. Automotive hubs का जो बड़ा बड़ा है, यूएस में हो गया, चाइना में हो गया और आपका यूरोप में, तो ये सब जगह पे इस कंपनी का काफ़ी अच्छा प्रेजेंस है। यहाँ से ऐसे वर्ड से मालूम पड़ रहा है जो हम आगे देखेंगे। सो कंपनी ऑटोनोमस में डील करता है, क्लीन और कनेक्टिविटी, स्मार्ट कनेक्शन, ये सब के बारे में बात कर रहा है, मतलब पूरा का पूरा उसके अंदर शिफ्ट के बारे में बात कर रहा है और उसके अंदर ये कंपनी डील करती है। और ये एक company only embedded software company with a deep domain expertise across case, मतलब connected, autonomous, shared and electrified domain, जो मैंने आपको ऑलरेडी क्या करते हैं वो एक्सप्लेन किया। जो एक ही ऐसा कंपनी है जो सबसे ज़्यादा डिटेल में इसी डोमेन के अंदर डील करता है, मतलब कंपनी अच्छा खासा प्लेयर बन सकता है इस सेगमेंट में। Next, technology that enables peoples and good to move in cleaner, smarter and safe way. मतलब हर कोई चाहता है कि अच्छी गाड़ी, मतलब जो क्लीन वे, मतलब क्लीन वे मतलब जैसे कि आप आज ट्राई कर ड्राइव करते हो मैनुअली, सो ऑटोनॉमस ऑटोमेटिकली ड्राइव हो, ऑटोमेटिकली सब कुछ लोकेट करे, ऑटोमेटिकली बिना जीपीएस के भी चले, right. This includes passenger vehicles में डील करते हैं, कमर्शियल व्हीकल्स में, off highway vehicles and organisation that offer mobility as a service, जो मतलब मोबिलिटी की सर्विस ऑफर करते हैं उनके लिए भी हेल्प करते हैं। मतलब इनका जो मेजर बिजनेस जो है, है इनका कमर्शियल व्हीकल के अंदर ऑटोनॉमस और दूसरा का, आपका पैसेंजर व्हीकल्स में डील करती है कंपनी। इनके पास टोटल तेरह ऑफिस है, काफ़ी बेहतरीन ऑफिस कंपनी का। आप एनुअल रिपोर्ट ये सब चेक करो, मैंने रिसेंटली रीड कर रहा था, अभी रिसर्च कर रहा था। 25 लोकेशन से प्रेजेंट। इनका डेवलपमेंट सेंटर की बात करें, Europe, USA, Japan, China, Thailand and India. KPIT works with the leaders in mobility and present in and where the ecosystem is transforming. और जहाँ जहाँ पे प्रेजेंट है वहाँ पे काफ़ी बड़े बड़े लीडर्स के साथ ये कंपनी काम करती है, जैसे B M W, Cummins, Paccar and Lafarge, ये सब बड़ी बड़ी कंपनीज है जिसके साथ इनका टाई अप है, जो कि काफ़ी साउंड और लॉन्ग टर्म में और ज़्यादा नए नए प्लेयर्स आएंगे, राइट। सो यहाँ से कंपनी के बारे में भी हमने जान लिया। उसके बाद आप यहाँ पे इस कंपनी का Business Model समझते हैं कि किस तरह से ब्रेकअप है। सो इनको कहाँ से सबसे ज़्यादा बिजनेस आता है? पैसेंजर कार्स, जिसके अंदर ये जो सर्विसेज प्रैक्टिस डिलीवर करते हैं 75% वहाँ से आता है, कमर्शियल व्हीकल से 23% और न्यू मोबिलिटी जो नए नए टाइप के कार आ रहे हैं वहाँ से 1% और अदर्स तो 1%। मतलब कंपनी का सबसे ज़्यादा business passenger cars and commercial vehicle से आता है। दूसरा अगर हम बात करें रेवेन्यू बाय प्रैक्टिस, सो मैंने जैसे कहा इनको जो ये सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं पावर ट्रेन, जो इंजन से जो व्हीकल के अंदर में जो एनर्जी ट्रांसफर करते हैं इंजन से, सो वहाँ से 34% का बिजनेस आता है। एडी डैश से अराउंड एडी एडी एस अगर बात करें 23% आता है, कनेक्टेड व्हीकल से 13% और अदर सर्विसेज ये 30% के आसपास आता है, जो मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन किया फ्रेंड।
उसके बाद अगर हम बात करें इस कंपनी का तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि revenue by geography, so around Europe से 39% के आसपास बिजनेस और यूएसए से 41%, मतलब काफ़ी ज़्यादा इनका आउटर साइड में काफ़ी ज़्यादा इनका एक्सपोजर है as compare to India. India से काफ़ी कम रेवेन्यू आता है company, although company Indian based है, राइट। सो इनको रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड से 20% आता है, मतलब ज़्यादातर दो बिजनेस जहाँ पे यूएसए और यूरोप। और आपको मालूम है सबसे ज़्यादा कोविड नाइन्टीन की वजह से यूरोप में सबसे ज़्यादा स्ट्रिक्टेस्ट लॉकडाउन था, जिसकी वजह से इस कंपनी को काफ़ी फर्क पड़ा है। सो Business Model समझ लिया। और इनका अगर हम देखें कि टाइप ऑफ कॉन्ट्रैक्ट किस तरह से बिजनेस के अंदर में भी किस तरह से सर्विस चार्जेस करते हैं, तो इन रेवेन्यू बाय कॉन्ट्रैक्ट टाइप की बात करें, type time and material basis पे forty, uh, forty five point four percent के आसपास क्वार्टर फोर में था। फिक्स प्राइस बेसिस मतलब जो इनका फिक्स प्राइस बेसिस है उस सर्विस या जो भी ये प्रोवाइड करते हैं वहाँ से 54.6%। और ये आप यहाँ पे देख सकते हैं क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे टाइम एंड मटेरियल बेसिस पे कंटिन्यूसली ग्रोथ देखने को मिल रहा है और साथ साथ में आपका फिक्स प्राइस बेसिस में भी ग्रोथ देखने को मिल रहा है। इनका क्लाइंट की बात करें, active strategic T twenty one clients revenue around 85.64%, मतलब 21 क्लाइंट्स इनके ऐसे जिस 85.64% के आसपास बिजनेस आता है। एक्टिव क्लाइंट्स की बात करें, क्योंकि बड़े-बड़े क्लाइंट्स इनके पास, तो 55 एक्टिव क्लाइंट्स है क्वार्टर फोर फाइनेंशियल 21 के हिसाब से, राइट। सो अब इस कंपनी के बारे में अपडेट के बारे में बात कर लेते हैं कि कंपनी को फिलहाल कोई प्रोजेक्ट्स और ये सब मिला है क्या। सो, यहाँ पे आप देख सकते हो, a leading Asian car manufacturer selected KPIT for a couple of programs in the connected domain. So connected vehicle domains की बात करो, वहां पे इनको काफी ज्यादा एशियन जो लार्जेस्ट प्लेयर्स हैं उन्होंने इनको सेलेक्ट किया है कि हमारी कंपनी के साथ आप काम करो और ये फीचर्स हमको प्रोवाइड करो। दूसरा, a leading Asian car manufacturer selected KPIT for multiple programs in autonomous driving domain, जो मैंने आपको एडी, एडी डैश करके था, तो वो सर्विस भी इनको सेलेक्ट किया गया कि वो चीज़ भी हमको चाहिए। दूसरा, इनका leading European commercial vehicle manufacturer selected KPIT for program in vehicle diagnostic area, मतलब, अ, गाड़ी के अंदर में रिसर्च एंड डेवलपमेंट करना, उसके अंदर में पूरा का पूरा डील करना, इस कंपनी के पास काफ़ी ज़्यादा पेटेंट अवेलेबल है, मोर अच्छा खासा। सो वहाँ पे ये डायग्नोस्टिक के अंदर में डील करेंगे, वहाँ से उनको प्रोजेक्ट मिला है। उसके बाद leading American car manufacturer selected KPIT for program in the autonomous driving area. So autonomous जो ड्राइविंग एरिया जो मैंने आपको ऑलरेडी डिस्कस किया उसके अंदर भी अमेरिकन सेलेक्ट किया है। साथ साथ में पावर ट्रेन की बात करें तो डोमेन में वहाँ भी अमेरिकन टायर वन ने सेलेक्ट किया। सो यहाँ से साफ साफ नजर आ रहा है कि न्यू एंगेजमेंट इस कंपनी को लॉन्ग टर्म में काफी ज्यादा बेहतर रिटर्न देगा, क्योंकि इनका जो अभी के टाइम पे टाई अप हो रहा है, कनेक्शन हो रहा है, सो कंपनी लॉन्ग टर्म में कैश फ्लो और ज्यादा जनरेट कर पाएगा, राइट। सो आगे बढ़ने से पहले अगर आपको 10th बैच मेरा ज्वाइन करना है Stock Analysis का कोर्स जो सिक्स्थ ऑफ जून से स्टार्ट हो रहा है, जिसके अंदर फंडामेंटल, टेक्निकल और सेंटिमेंटल एनालिसिस काफी डिटेल में कवर करता हूँ, सो that आप इंडिपेंडेंट ट्रेडर और इन्वेस्टर बन सको। ये गारंटीड कोर्स है। अगर लेक्चर पसंद नहीं आया तो आपका फीस रिफंड हो जाता है। साथ साथ आप चाहो तो इलेवन, ट्वेल्थ और थर्टीन बैच फिर से बैठ सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट। इसके अंदर आपको price action strategy, swing trading, entry कब करना है, एग्जिट कब करना है, टाइप्स ऑफ पैटर्न, आपको industry research, macro economics, balance sheet, income statement, cash flow statement, ratio analysis, ये सारा का सारा बिजनेस एनालिसिस, ए टू जेड Covered करता हूँ। अगर कोर्स पसंद है तो फीस तो रिफंड है और हंड्रेड परसेंट सीखने को मिलेगा। अगर आपको ज्वाइन करना है तो डेफिनेटली ज्वाइन कीजिए, नेक्स्ट वीक से स्टार्ट हो रहा है। ओके, सो इस कंपनी का परफॉर्मेंस चेक करते हैं लास्ट वन ईयर का। सो लास्ट वन ईयर में अगर हम बात करें, इस कंपनी ने लगभग 392.59% का रिटर्न दिया, साढ़े तीन सौ परसेंट का रिटर्न दिया, जो कि मैसिव रिटर्न है। फोर्टी नाइन रुपीज़ का लो है और टू फिफ्टी रुपीज़ का हाई आप यहाँ पे देख सकते हो। सो ये स्टॉक कंटिन्यूसली ऊपर जा रहा है, लेकिन स्मॉल कैप में आता है six thousand five hundred twenty six crore के आसपास और ये स्टॉक कंटिन्यूसली रैली कर रहा था, उसका बीटा का वैल्यू 2.97, मतलब ये रिस्की स्टॉक है। अभी के टाइम पे अगर आप एंट्री करोगे और सोचोगे कि और 500% रिटर्न मिल जाए या 100% रिटर्न मिल जाए, not possible, may be possible may not be, but be a आपको उस तरीके से सोचना पड़ता है कि यार छः महीने में इतना रिटर्न दे दिया, क्या वो छः महीने में इतना रिटर्न फिर से दे पाएगा? मे नॉट बी, अदरवाइज वो स्टॉक ओवर वैल्यूड है, क्योंकि इसका जो डिमांड है ये खुद कह रहे हैं कि 10 से 15 साल में आएगा। सो आपको ग्रेजुअली स्टॉक को बाय करके रखना चाहिए लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव के लिए, यहाँ से ये क्लियर होता है। उसके बाद इनका क्वार्टर परफॉर्मेंस चेक करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो उनको कहाँ कहाँ से बिजनेस आता है। सो ये यूएस मिलियन डॉलर में है। सो क्वार्टर फोर में 74.48 मिलियन डॉलर के आसपास इनका रेवेन्यू जनरेट हुआ है। वहीं पे क्वार्टर थ्री में 69 था, तो मतलब ग्रोथ देखने को मिला है। क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे 6.8% हुआ है और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कहूँ तो 3.62% से डिक्लाइन हुआ, क्योंकि फाइनेंशियल 21 हर एक कंपनी के लिए इतना खास नहीं रहा है और खास करके Automotive Industry के लिए तो बिल्कुल नहीं। सो आप यहाँ पे देख सकते हो इनका सबसे ज़्यादा बिजनेस यूएस, यूरोप और एशिया, राइट। पैसेंजर और कार्स और व्हीकल से सबसे ज़्यादा सेगमेंट आता है और यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये अच्छा खासा डिक्लाइन देखने को मिला है। और इनका जो पावर ट्रेन एडीएस है, जो मैंने आपको कनेक्टेड डोमेन से बताया, वो यहीं से मैंने कैलकुलेट करके वहाँ पे रखा है। सो यहाँ से आपको समझ में आया कि कंपनी क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे काफ़ी बेहतर है, लेकिन ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपनी का थोड़ा सा डिक्लाइन हुआ due to this Covid situation, right. इनका अगर हम देखें बैलेंस शीट की बात करें क्वार्टरली बेसिस पे, अभी के टाइम पे काफ़ी साउंड बैलेंस शीट इस कंपनी का। नेट कैश लगभग 69% के आसपास इनका बैलेंस शीट का रिप्रेजेंट कर रहा है। फिक्स एसेट की बात करें 16% के आसपास है land, building, plant, property and furniture. साथ साथ में 13% नेट ऑपरेशनल एसेट और 2% software, third party software licence. तो ओवरऑल इनका नेटवर्थ है 11,989 मिलियन रुपीस के आसपास। तो मतलब कंपनी का बैलेंस शीट भी काफ़ी बेहतर है, राइट। इनका अगर आप कैश फ्लो मेजर देखेंगे तो डिक्रीज इन वर्किंग कैपिटल, जो कि काफ़ी बेहतर होता है। अगर वर्किंग कैपिटल डे कैपिटल इंक्रीज होता है तो कंपनी का रिसीवेबल काफ़ी प्रॉब्लम होता है और कंपनी को बाहर से फंड रेज करना पड़ता है। सो यहाँ पे आप साफ साफ नजर आए कि ये डिक्लाइन हुआ है। कंपनी का आप देख सकते हो कि ग्रॉस कैश और कैश एंड कैश इक्विवेलेंट 8,224, मतलब इतना कैश इनके पास अब मिलियन रुपीस के आसपास अवेलेबल है जो ये कंपनी यूटिलाइज कर सकता है अपने बुरे वक्त में या नए बिजनेस को एक्वेंशन करने। रिसेंटली कंपनी ने अपना नया ऑफिस बहुत सारा स्टार्ट किया, ये चीज़ भी आपको नोटिस करना है। लॉन्ग टर्म डेट की बात करें, आप देख सकते हैं 183 मिलियन रुपीस के आसपास था क्वार्टर थ्री में और क्वार्टर फोर में कंपनी डेट फ्री हो गई, जिसकी वजह से कंपनी का जो रेटिंग है क्रिसिल या इकरा I think A one के आसपास उन्होंने कर दिया। शॉर्ट टर्म डेट भी नहीं है, मतलब कंपनी डेट फ्री है, मतलब कंपनी का बिजनेस भी अच्छा, कंपनी का फ्यूचर प्रोस्पेक्ट भी अच्छा, कंपनी का बैलेंस शीट भी अच्छा और कंपनी का कंटिन्यूसली डेट भी जीरो, और कंपनी को लेवरेज ज़्यादा मिल रहा है तो कंपनी लॉन्ग टर्म में बेहतर करेगा। सो ये लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक बेहतर साबित हो सकता है। इसके बाद income statement year on year basis पे देख लेते हैं। सो आप देख सकते हैं 2018 में डीमर्ज हुआ था, उसके बाद फिर से लिस्ट हुआ, तो स्टॉक किस तरह से इनका ये क्रोर्स में है, 676 क्रोर्स, फिर 2184 क्रोर्स, फिर 2056 क्रोर्स। तो 2021 में डाउन हुआ, लेकिन कंपनी अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट कर रहा था। नेट इनकम की बात करें 54 करोड़, 146 करोड़, 140 करोड़, तो कंपनी का कंटिन्यूसली प्रॉफिट और रेवेन्यू तो काफी डिसेंट दिख रहा है, एक्सेप्ट फाइनेंशियल 21। वी कैन समझ सकते हैं कि इस टाइम पे हर एक बिजनेस इंपैक्टेड था, Automotive Industry तो काफ़ी ज़्यादा सफ़र कर रहा है। उसके बाद बैलेंस शीट की बात करें तो इनका कैश एंड कैश इक्विवेलेंट जो हमने वहां देखा तो यहाँ भी देख सकते हैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पे इंक्रीज हो रहा है। लॉन्ग टर्म डेट जो 117 करोड़ के आसपास था अब वो एक तरह से नील हो चुका है, राइट। कैश फ्लो स्टेटमेंट एक प्लस पॉइंट इस company, cash flow from operation 151 crore 388 crore, ये एक प्लस पॉइंट है कंपनी का। Cash flow from operation increase होता है मतलब कंपनी का प्रॉफिट और इंक्रीज होगा, राइट। सो डेफिनेटली यहाँ पे साफ साफ नजर आ रहा है कि कंपनी का अर्निंग क्वालिटी लॉन्ग रन में और इंक्रीज होगा, कंपनी और ज़्यादा प्रॉफिट नंबर रिपोर्ट करने वाली है। और फ्री कैश फ्लो की बात करें 124 करोड़ या 320 करोड़, ये कंटिन्यूसली इंक्रीज हो रहा है, मतलब कंपनी अच्छा खासा फ्री कैश फ्लो जनरेट करे, जो चाहे तो डिविडेंड के लिए, बोनस के लिए या नए प्लांट इक्विपमेंट या नए टेक्नोलॉजी में इन्वेस्ट करने के लिए यूज कर सकती है, राइट। सो कंपनी का फाइनेंशियल हेल्थ भी काफ़ी फैबुलस है, राइट। उसके बाद अगर आप एक चीज़ नोटिस करोगे कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न, ये भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा। इसमें टोटल 40.14% के आसपास कुछ परसेंटेज प्लेज है, 40% के आसपास स्टेक है, स्मॉल कैप कंपनी है। म्यूचुअल फंड का अगर होल्डिंग्स देखोगे तो कंटिन्यूसली हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। 9.34% था उन्नीस दो हज़ार, दो हज़ार उन्नीस दिसंबर में, वहीं मार्च में अब भी बात करें 2021 में 13.69% के आसपास कंपनी का म्यूचुअल फंड होल्डिंग स्टेक है। वो बिलीव करें क्योंकि फंड मैनेजर रिसर्च करने के बाद इन्वेस्ट करते हैं, तो इसमें स्टेक कंटिन्यूसली इंक्रीज हो रहा है। सो ये एक पॉजिटिव साइन है। वहीं पे फॉरेन इंस्टीट्यूशन होल्डिंग भी 20.92%, रिटेल होल्डिंग्स 25.25%। सो यहाँ से अगर मैं कहूँ अभी के टाइम पे स्टॉक थोड़ा सा ऊपर है, लेकिन लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर कंपनी सोच रही हो आने वाले 5 से 10 साल के लिए, this stock can give you multifold return for sure. लेकिन I am not a SEBI registered analyst, please note. So मेरे पास लेकिन स्किल्स और नॉलेज है तो मैं उसके हिसाब से रिसर्च करके आपको मैं अपना फैक्ट बता रहा हूँ, बाकी कॉल लेना आपके ऊपर। तो मेरे ख्याल से कंपनी काफ़ी बेहतर है। अगर मैं बाय करूंगा तो मेरे ख्याल से मैं 5-6 साल के नीचे के हिसाब से बिल्कुल प्लान नहीं करूंगा। सो होप सो अगर आपको ये रिसर्च पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। Thank you so much.